यदि आप चाहते हैं कि किसी साधी सुदा महिला को अपने वस में कर ले या किसी कुवारी इस्तिरी को अपने प्यार में पागल दीवानी बना दे तो आप एक मुठी नमक लेकर या छोटा सा पॉर्फूल वा सिकरन टोटका अपने घर बैठे कर दीजिए इस्तिरी आपके प मेरे सोचीगी मेरे प्यारे प्यारे भक्तों ये एतना पॉर्फुल है कि कि सिर्फ एक बार की करना है जिस शीच्टिरी को अपने वस में करना चाहते हैं उसी मात्रा में नमक को मिलाकर क्हिला देना है मैरे प्यारे formation मैं दावे के साथ कहता हूं कि जिस इस्तिरी को नमक खिलाईएगा वह इस्तिरी आपके वस में हो जाएगी आपके प्यार में पागल दीवानी बन जाएगी आपसे मिलने के लिए बेचायन हो जाएगी मेरे प्यारे प्यारे भगतो यह जो वसिकरन टोटका है अजमाया हुआ है सीध किया हुआ है इस वसिक तो आपको कोई मेरे प्यार आप राक्त लेना आपको किया है के करने आपको येंगार लेना है चुंप मिलने के लिए यापकी प्यार में भागल दीवानी बन जाइगीā मेरे प्यारे प्यारे वक्तों तो आईए बतलाते हैं कि नमक से अप कैसे किसी इस्तरी को अपने वस में कर सकते हैं कैसे किसी इस्तरी को अपने प्यार में पागल दीवानी बना सकते हैं मेरे प्यारे प्यारे वक्तों आईए बतलाते हैं मेरे प्यारे प्यारे वक्तों उसके यदि आप हमारे चनल पर नए हैं आप अंघलवार के दिन आपको someone को क्या करना है नमक लेना है उभी अपने घ鬼 मे लेना है और आपको बैठ जाना है जहां को कोई भी रोक्यटो के नहीं कोई देखे नहीं उसके बाद में करना किया मिला देने वाले अ parts करना चाहते हैं जिसके दिल में आप अपने लिए मुहपत पैदा करना चाहते हैं इसी मंत्र को बोलना है जैसे कि आप फूंक मार दिजेगा उसके बाद में करना क्या है जिस इस्तिरी के लिए उसी करन टोटका किये हैं उस इस्तिरी के खाने के किसी भी समान में आपको करना क्या है मेरे प्यारे प्यारे वक्तो थोड़ी सी मातरा में नमक को मिला कर खिला देना है मैं दावे के साथ करता हू कि बारे घंटे के भीतर में ही वहीं इस्तिरी जिस इस्तिरी के लिए वह सी करन टोटका किये हैं जिस इस्तिरी को आप नमक खिलाईएगा वहीं इस्तिरी आपके वस में हो जाएगी आपके प्यार में पागल दीवानी बन जाएगी मरे प्यारे प्यारे वक्तो मिलने के लिए आपसे बेचैन हो जाएगी किसी ना किसी बहाने से आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी मरे प्यारे प्यारे वक्तो यह दिया आपको कहीं भी समझने में दिकात हुआ है तो नीचे कमेंट करिए हम आपकी जरूर मदद करेंगे